दिन हो या रात हो, प्रत्याशी स्वयं या उनके समर्थक घर घर जा रहे हैं और बोल रहे हैं कि उनके पक्ष में वोट दीजिए। खूंटी में इस बार लोग कह रहे हैं कांटे की टक्कर है, क्योंकि अर्जुन मुंडा पिछली बार मतलब हारते हारते जीत गए थे और काली चरण मुंडा जो हैं वो जीतते जीतते हार गए थे। पिछले कई वर्षों से ये मामला चल रहा है। काली जी कहते हैं कि मैं हर प्रखंड में बना रहा, हर गांव में बना रहा और वो हवा हवाई नेता रहे। यहाँ पे congress के कुछ सदस्य हैं, उनसे बात कर लेते हैं। आप लोग को वोट क्यों मिलना चाहिए?
हम लोगों को वोट इसलिए मिलना चाहिए कि आज तक bjp के जो भी सांसद रहे हैं वो छलने का काम किए, और जो ये अभी तत्कालीन जो अर्जुन मुंडा है वो केंद्रीय मंत्री रहते हुए खूंटी के लिए कोई भी विकास नहीं किए, जो कि जनजातीय मामले के मंत्री भी रहे और अभी हाल में ही कृषि मंत्री भी उनको अतिरिक्त प्रभार दिया गया। अब हम संसदीय क्षेत्र का बात करते हैं, आप टाउन चले जाइए, आप वहाँ पब्लिक से आप रिपोर्ट ले लीजिए, वो जो पाइपलाइन है वो अभी तक उसमें से पानी तक नहीं आया है। जो बोलते हैं वो कि मैंने पानी लगा दिया टंकी, आप जा करके देख लीजिए, अगर कहीं भी एक बूंद पानी आ रहा होगा तो हम जो बोले सो।
हाँ, हर घर नल योजना है।
नॉलेज सिटी यहाँ पे आया हुआ था, हमारी सुशीला क्रिकेटर स्वर्गीय सुशीला क्रिकेटर वो लेके आई थी, वो नॉलेज सिटी यहाँ से कहाँ चला गया भाई? तो इसका जवाब अर्जुन मुंडा ही देंगे, ठीक है। उसमें सीएम भी वही थे और अब तो सांसद और केंद्रीय मंत्री हैं, वो क्या किए हैं बता दें। तो इस लेकर के यहाँ जो आदिवासी बहुल क्षेत्र में जो है उन पर पूरा नाराजगी है और बढ़ चढ़ करके वोट देंगे। जो पिछले बार जो दिए थे उससे भी कहीं ज़्यादा बढ़ चढ़ के वोट देंगे। और आपको पता होगा कि कालीचरण मुंडा जीते हुए थे, अब किसी कारण से जो मैं मीडिया में नहीं बोल पाता हूँ वो किस तरह से लूटा गया, ठीक है, वो सबों को पता है, सारे पब्लिक को पता है।
लूटने का बात बोलिएगा तो अभी भी वो लोग मजबूत है, लूट लेगा।
ना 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 ना, अब अब वो संभव नहीं है, क्योंकि इस बार जो जनता जनार्दन है, मैंने डेढ़ लाख चौदह सौ से मैंने वो हराए ना, डेढ़ लाख को कहाँ से पाट पाएंगे, डेढ़ लाख का लीड लेंगे इस बार हम लोग।
ठीक है, अर्जुन मुंडा जी कह रहे लूट खसोट का आ, सरकार बनाना है तब congress को चुनिए। अगर ईमानदार साफ छवि का सरकार चाहिए, दो हज़ार सैंतालीस में विकसित भारत चाहिए तो भाजपा को वोट।
अर्जुन मुंडा साफ सुथरा या भाजपा साफ सुथरा कैसे हो सकती है? पिछले दस सालों से इनकी सरकार है और दस सालों में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पंद्रह लाख का जुमला दे दिए, कितने सारे जुमले दे दिए। और जो हमारे जो छल से बने अर्जुन मुंडा जी जो हैं, जो छल से सांसद बने हैं, हमारे खूंटी लोकसभा क्षेत्र में कितने विकास किए हैं, कितने आदर्श गांव को कितना विकास दिए हैं, वो देखने की चीज़ है। आप लोग तो पत्रकार भाई हैं, आप लोग जाके देखिए कि कितने आदर्श गांव को गोद लिए हैं और क्या किए हैं, ये देखने की चीज़ है। हमारा ओबीसी, मैं ओबीसी जिला अध्यक्ष हूँ congress कमेटी का, हमारा खूंटी जिला में ओबीसी का आरक्षण शून्य कर दिया गया है और खुद इस पर लेटर
तो ये कौन सा अर्जुन मुंडा के टाइम में हुआ या मोदी के, उससे पहले से ये था
जी नहीं, जी नहीं, जी नहीं, जी नहीं, अर्जुन मुंडा के टाइम में हुआ है, जो भी था
जब वो सीएम थे।
सीएम थे नहीं, अभी जो पर, ये केंद्र में जो मंत्री बने, सांसद बने हैं यहाँ से, उस टाइम उसके बाद से शून्य किए हुए हैं यहाँ पे। यहाँ पे शून्य किए हुए उनका बाकायदा लिखित है उनका।
ओबीसी का बात आता है हर जगह, लेकिन राहुल जी टिकट देने में बहुत कंजूसी कर गए झारखंड में ओबीसी को।
अभी तो
नहीं नहीं, देखिए क्या है ना कि ये सब बोलने वाली बात है कि कंजूसी कर गए। एक्चुअली में जो भी प्रत्याशी जिनको भी दिया गया है उस अपने एरिया में सक्षम है तभी उनको दिया गया है, क्योंकि हमको इस बार राहुल, आप बहुत सारे देखेंगे कि बहुत सारे जगह ऐसे ऐसे लोगों को टिकट मिला है, जैसे कि यूथ को, उन लोगों यूथ लोगों को, बहुत लोगों को टिकट मिला है इस बार। उनको मतलब कि जाना भी नहीं पड़ा दिल्ली कि हमको टिकट चाहिए, टिकट चाहिए, घर घर में ही मिला है टिकट। रीज़न क्या है कि इस बार वो यूथ की ताकत को समझ रहे हैं और, और बढ़ चढ़ कर यूथ हिस्सा ले रहे हैं।
तो यूथ तो मोदी जी कहते हैं मेरा है, कहाँ?
कहीं नहीं है।
कैसे कहाँ है? या यूथ के बारे में अगर मोदी जी सोच रहे होते तो आप सिंपल सा सोचिए कि अग्निवीर योजना क्या है। अग्निवीर योजना जो चार साल का जो उन्होंने करके रखा है, आखिर कहीं ना कहीं हमारे युवा पीढ़ी को क्या दे करके चल रहे हैं, बेरोजगार कर रहे हैं। चार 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 साल के बाद क्या करेगा? और
ये मुद्दा है इस बार चुनाव में अग्निवीर कॉन्ट्रैक्ट करना।
एकदम आप ये सोचिए ना, एक पचहत्तर साल का व्यक्ति, एक पचहत्तर साल का व्यक्ति अपने लिए दूसरा मौका मांग रहा है और एक 25 साल का लड़का को चार साल के बाद रिटायर कर दिया जाएगा। ये कहाँ का इंसाफ है? आप ही सोचिए। जनता समझ चुकी है, थक चुकी है जुमले से। दस साल में सिर्फ जुमला, रेलवे आ जाएगा, मेट्रो चलेगा, ये चलेगा, वो चलेगा, समझे? कहाँ स्मार्ट सिटी देखिए, खूंटी स्मार्ट सिटी है। आइए ना खूंटी में घूमिए। अर्जुन मुंडा का संसदीय क्षेत्र है, उनको तो बताना चाहिए कि खूंटी को हम स्मार्ट सिटी बनाए।
और, और खूंटी खूंटी लोकसभा।
छुक छुक करते हुए रेल खूंटी आ गई, मिठाइयाँ बटा, पटाखे छूटे।
तो नहीं देखे कहीं ट्रेन आपका।
वो तो अर्जुन मुंडा से पूछिए कि वो रेल कहाँ चली गई यहाँ से।
तो उन्होंने वादा किया था क्या उन्होंने कि हम ट्रेन
अरे भैया वो पटाखा छोड़वाए थे, मिठाई बंटवाए थे, रेल आ गया खूंटी में। आ, अभी रिंग रोड का चक्कर में थे, जब नोटिफिकेशन हो गया, आचार संहिता लग गई, तो वो नया चीज सी गुफा छोड़ दिए कि यहाँ रिंग रोड बनेगा, जबकि अभी जमीन का अधिग्रहण भी नहीं हुआ है और अभी यहाँ से जाइए
तो हो सकता है कि इस बार जब टेन्योर में वो जीत कराएँगे तो कराएँगे।
तो उससे पहले शिलान्यास, चलिए शिलान्यास स्थल में ले जाके दिखा दे रहे हैं, उससे पहले शिलान्यास। अभी जमीन का रिक्विजिशन टेंडर वो टेंडर का भी घोषणा कर दिए। आचार संहिता में कभी टेंडर होता है आप सुने हैं? तो ये है।
उससे पहले तब शिलान्यास कैसे हो गया?
वो भी पूछिए अर्जुन मुंडा से कि शिलान्यास कैसे कर दिए?
जिस दिन जिस दिन शिलान्यास हुआ था उस उस उसी दिन हमने मतलब कि इसको सबसे पहले अपोज किया था कि भाई पाँच साल से हमारे माननीय मंत्री कहाँ थे?
लेकिन आप लोग भी मिठाई तो खा ही लिए होंगे।
नहीं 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 एकदम नहीं।
आप तो उली हाथू से होके आए हैं ना। अर्जुन मुंडा जी क्या बोले, घर घर नल घर घर जल, कहीं किसी घर में जल गिरता हुआ
नहीं वहाँ पाइप नहीं पाइपलाइन बिछ गया है सबके घर में नल लग गया पानी नहीं आ रहा अभी कितने दिन।
तो वही पाइपलाइन तो हम लोग के यहाँ भी लगा है कि पंद्रह लाख आएगा। हम लोग तो दस साल से वेट कर रहे हैं उसी।
तो बता दिया अमित शाह जुमला है वो थोड़ी है।
अच्छा, सिर्फ जुमला बोलते हैं। इतने बड़े पर, माननीय प्रधानमंत्री 400 पार का नारा देते हैं, उनको बताना चाहिए कि पेट्रोल 400 पार होगा, डीजल 400 पार होगा या फिर दाल 400 पार होगा।
अरे इतना congress ना समझ है सीट 400 पार होगा ऐसे बता रहे हैं वो।
तो नहीं, जनता तो जनता को बताना होगा।
वो बोल रहे हैं 370 खत्म किए 370 सीट भाजपा का और 30 एनडीए बाकी ऐसे हो जाएगा।
370 से खाना मिल गया लोगों को, भारत के लोगों को 370 से फायदा मिल गया। 370 हटाए, अडानी अंबानी को घुसाइएगा आप वहाँ। खूंटी में इसी चीज का डर है और पूरे आदिवासी समाज में, यहाँ के मूलवासी में डर है कि कल अगर BJP सत्ता में आ जाती है तो जल जंगल जमीन से बेदखल कर दिया जाएगा इनको।
तो आप ही के सीएम पे आरोप लगा रही है BJP कि, कि किसी भी आदिवासी का फ़ायदा नहीं हुआ आदिवासियों का ज़मीन सबसे ज़्यादा यहाँ की सरकार छीन रही है।
सिर्फ और सिर्फ लूटने का काम किया है इस सरकार ने, सबको ठगने का काम किया है। दस साल से BJP की गवर्नमेंट है, कोई भी काम ज़मीन धरातल पे नहीं दिखता है। सिर्फ और सिर्फ वो बोलना जानते हैं जुमला, और लास्ट में जब पूछा जाए तो वो सिर्फ कह देते हैं कि ये जुमला था।
आप लोग यूथ congress के
मणिपुर में तो मणिपुर का माँ तक नहीं बोले वो। आदिवासी पे अत्याचार किए। ट्राइबल मिनिस्टर होके एक बार भी आदिवासी के लिए आवाज़ उठाए जाना भी उचित नहीं समझे।
जाना भी उचित नहीं समझा।
अर्जुन मुंडा आवाज़ तो बोलते मोदी जी को बोलते कुछ बोलिए।
अब बोलता है कि हम आदिवासी का आवाज़ है कैसे बोलेंगे?
आदिवासी का आवाज़ है ट्राइबल मिनिस्टर बने।
रोजगार के नाम पे युवाओं को ठगने का काम किया है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, केंद्र में अभी तीन लाख पद, तीस लाख पद जो खाली हैं, उनको भरा क्यों नहीं जा रहा है? सब जगह बेरोजगारी घटती क्यों जा रही है? रेलवे में वैकेंसी कम क्यों हो रही है? सरकारी संपत्ति को बेच के क्यों ऐसा किया जा रहा है?
आप हो चाहे अर्जुन मुंडा जी हो चाहे कोई भी दल हो रोज़गार के नाम पे तो आप लोग सब टाई टाई फ़ीस है। चाहे ये झारखंड का सरकार हो चाहे केंद्र का।
यहाँ पहल तो हुआ यहाँ पहल तो हुआ।
यहाँ भी नहीं ये पाँच लाख कितना नौकरी मिला?
आज आज
पाँच लाख नौकरी का वादा था नियोजन वर्ष का वादा था युवा को आप भी ठगे वो भी ठगे।
जो भी अलायंस सरकार जो बना था उसमें सोचिए पाँच साल मतलब जैसे आया किसान लोग का कर्ज माफ़ किया फिर प्लस है कि जो एग्ज़ाम जो नहीं हो रहा था एग्ज़ाम भी करवाया जीपीएससी एग्ज़ाम कब से लटका हुआ था वो भी अब वो आवास
प्रधानमंत्री आवास बंद हो गया तो हमारा सरकार अब वो आवास दे रहा है।
एक चीज मैं बताना चाहूँगा कि प्रधानमंत्री जो आवास योजना जो बंद हो गई थी तो फंड नहीं मिल पा रहा था, तो हमारे ही जो मुख्यमंत्री हैं और हमारे मतलब कि ग्रामीण विकास मंत्री ने मिलकर के अपने फंड से अब वो आवास योजना लागू किया और यहाँ बहुत लोगों को मिल गया।
और युवाओं के लिए लोन की व्यवस्था भी करवाई, युवाओं के लिए लोन की व्यवस्था भी करवाई गई।
ठीक है, और युवाओं के लिए लोन की व्यवस्था की गई।
ये हमारी गठबंधन की सरकार ने किया।
और सबसे बड़ी बात है कि पाँच साल अर्जुन मुंडा जी यहाँ के सांसद रहे।
यहाँ ना कोई हॉस्पिटल खुला, ना कोई कॉलेज खुला।
क्या क्या तू क्या तरीका था कि आप दो दिन पहले खूंटी का जो बाईपास रोड बरसों से मांग था, उस मांग को आप नज़रअंदाज करके दो दिन पहले आचार संहिता लगने का आप लोगों को दिग्भ्रमित करने के लिए आप उसका शिलान्यास करवाए हैं। अभी तक भूमि का नापी नहीं हुआ है, ना उस ज़मीन का किसी को पैसा दिलाया है।
अगर आदिवासियों के इतने हितैषी रहते तो यहाँ आईआईटी खुलना चाहिए था,
तो ये सिर्फ आप कब तक ठगते रहेंगे लोगों को? ये जनता भी समझ रही है और जान रही है जनता कि
बड़ा बड़ा इंस्टीट्यूट खुलना चाहिए था, मैनेजमेंट
मतलब आपको लग रहा है उसे गुमराह करने के लिए शिलान्यास।
सिर्फ गुमराह।
गुमराह करने के लिए दो दिन पहले पाँच साल कहाँ थे? पाँच प्रोसेस क्या क्या प्रोसेस है?
अरे प्रोसेस है बोलेंगे प्रक्रिया।
दो दिन पहले प्रोसेस होता है।
भोली भाली जनता को प्रलोभन देके ठगने का काम किया जा रहा है। अगर अर्जुन मुंडा जी इतने ही हितैषी रहते आदिवासी युवाओं की, तो यहाँ पर एक आईआईटी कॉलेज खुलवाते, प्रशिक्षण केंद्र खुलवाते, मैनेजमेंट का खुलवाते, ताकि आदिवासी युवा मैनेजमेंट करके बड़े-बड़े पदों में या बड़े-बड़े पैकेज लेके,
सबको खरसवा लेके गया।
एक एम्स यहाँ भी खुलवाते
हाँ एक एम्स यहाँ भी खुलवाते, लेकिन जीरो, कुछ नहीं।
हैं, आदिवासी की बात करते हैं।
हाँ।
सबसे बड़ी बात है ना सर कि हमारा जो खूंटी लोकसभा क्षेत्र है ये आदिवासी बेल्ट है और हम लोग का जो गांव मजदूर के बच्चे लोग, जो गांव के लोग हैं, ठीक है ना, आदिवासी बच्चे या मूलवासी बच्चे जो हैं, सरकारी स्कूल में पढ़ के किसी तरीक़ा से पढ़ के मैट्रिक पास करके वो लोग मिलिट्री आर्मी में बॉर्डर में जाते हैं, ठीक है ना। आज कहीं ना कहीं वो अग्निवीर योजना ला के हमारे खूंटी लोकसभा जो लोकसभा के जितने भी लोग हैं जो सबसे ज़्यादा बॉर्डर में योगदान देते हैं, आज ये लोग ठके हुए महसूस करते हैं सर।
अरे एक लाइन में बात है।
ठीक है, congress के सारे तमाम जो कार्यकर्ता हैं ये घूम घूम के यही बता रहे हैं कि कौन सा काम जो है केंद्र सरकार का वाजिब नहीं रहा और कौन सा काम सिर्फ दिखावे के लिए किया गया। अब खूंटी की जनता को तय करना है इनकी बातों पर या इनकी गारंटी पर ज़्यादा विश्वास करेगी या मोदी जी की गारंटी पे। परिणाम आएगा उसी दिन पता चलेगा कि जनता यहाँ की क्या चाहती है।
घबराई।
बायोम मेडिकल प्रिपरेशन का एकमात्र संस्थान जहां है complete digital classrooms, individual doubt counters, video lectures, student tracking system, library facility, 100% result oriented rankers batch, study package and class notes in PDF.
Jharkhand के इतिहास में पहली बार नीट यूजी में 700 मार्क्स पार। टेंथ पास स्टूडेंट्स के लिए फाउंडेशन कोर्स और 11th पास स्टूडेंट के लिए fresher course. Twelfth pass students के लिए टारगेट कोर्स 18 अप्रैल से शुरू हो रहे हैं। कॉन्टैक्ट बायोम।